शुरू कर रहा है Linear Inequalities. ये नंबर चैप्टर आपका चैप्टर नंबर फाइव है। तो इसमें जो पहले वाला क्वेश्चन है इसमें बोल रहा है verify very short question answer. तो इसमें बोला है solve the five x less than twenty four when x belongs to natural number. तो five x less than twenty four है, तो x less than twenty four by five आ गया। ये Linear Inequality जो है ये इक्वालिटी से माने ये इनइक्वालिटी मतलब ये जो साइन होता है ये इनइक्वालिटी का साइन होता है, ठीक है। तो हम लोग इक्वल टू जो देते हैं उसको इक्वेशन बोलते हैं। तो इक्वेशन जैसे होता है ये भी सेम होगा, दो तीन जगह ये इसका इंफॉर्मेशन चेंज होता है, मतलब इसका जो प्रॉपर्टी है ये दो तीन जगह चेंज होता है। मतलब माइनस जब होगा तो माइनस होने से ये इनइक्वालिटी चेंज हो जाता है। बाकी हम लोग जब सॉल्व करेंगे इन दोनों को तो इस टाइप का इक्वेशन जैसे सॉल्व करते हैं सब सेम सेम चीज़ ही होगा। बाकी माने यहाँ पर जब लेस देन या ग्रेटर देन रहेगा, जो माइनस से या माइनस का माने माइनस साइन से डिवाइडेड या मल्टीप्लाई करेंगे तब ये इनइक्वालिटी साइन चेंज हो जाएगा, बाकी सब सॉल्व जैसे ही होगा, ठीक है। तो ये आ गया। हम लोग इसको अगर नेचुरल नंबर के तरफ माने मतलब राउंड फिगर में रख, रखेंगे तो ये हो जाएगा फोर, फोर बाई फाइव, ठीक है। तो यहाँ पर बोल दिया x belongs to natural number, मतलब क्या नेचुरल नंबर होना चाहिए। तो ये, ये तो नेचुरल नंबर नहीं है। नेचुरल नंबर कहाँ से शुरू होता है, one two three four five six ऐसे सब नेचुरल नंबर है। तो ये बोल रहा है फोर, फोर बाई फाइव से छोटा है, तो पहले वाला माने ये नंबर कहाँ पर आएगा, यहाँ पर, यहाँ पर कहीं आएगा, यहाँ पर है इसका नंबर। तो ये फोर, फोर बाई फाइव यहाँ पर है, तो पहले नेचुरल नंबर मैंने इससे छोटा बोल रहा है, मतलब यहाँ से यहाँ तक ये नेचुरल नंबर आएगा। तो इसका Solution जो आ जाएगा वो वन होगा, टू होगा, थ्री होगा, फोर होगा, ठीक है। माने फोर से ये x, x less than four, four by five, मतलब फोर से छोटा होना चाहिए, माने फोर नहीं मतलब इससे छोटा होना चाहिए। तो नेचुरल नंबर पहले वाला नेचुरल नंबर फोर आ रहा है, फिर वन तक जाएगा पूरा ही, ठीक है। अच्छा चलो नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट नंबर टू में बोल रहा है solve x belongs to real number. तो सॉल्व करते हैं, नॉर्मल जो इक्वेशन करते हैं उस टाइप का ही सॉल्व करेंगे। तो थ्री उधर चला गया, minus two less than nine, three minus two less than six हो गया, दो दो कट गया, तो finally minus x less than three हो गया। अभी माइनस से मल्टीप्लाई कर रहा है, तो मल्टीप्लाई करने से x greater than minus three आ जाएगा। जब हम लोग मल्टीप्लाई माइनस से मल्टीप्लाई यह डिवाइडेड करेंगे तभी इनइक्वालिटी साइन चेंज हो जाएगा। तो चेंज हो जाएगा मतलब उल्टा हो जाएगा, लेस देन होने से ग्रेटर देन हो जाएगा, ग्रेटर देन होने से लेस देन हो जाएगा। तो इसका वैल्यू ये आ गया, और एक्स बिलोंग्स टू यहाँ पर बोला था रियल नंबर, तो माइनस थ्री से बड़ा होगा। तो नंबर लाइन में अगर हम लोग देखेंगे, माने मतलब नंबर लाइन अगर ऐसे होगा zero minus one minus two minus three minus four और इधर वन टू थ्री फोर ऐसे रहेगा, और इधर प्लस इन्फिनिटी तक रहेगा, और इधर माइनस इन्फिनिटी तक रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर बोल रहा है माइनस थ्री से बड़ा, तो माइनस थ्री कहाँ पर आ गया, यहाँ पर, तो ये इंक्लूड नहीं है, ओनली लेस देन है मतलब, या ओनली ग्रेटर देन मतलब इंक्लूड नहीं है। यहाँ x greater than minus three बोल रहा है, मतलब ये इंक्लूड नहीं है। यहाँ से इस, इसके बाद जो नंबर रहेगा माने माइनस थ्री से ऊपर, तो ये सब पूरा, ये नंबर पूरा आ जाएगा, ठीक है। तो इनफाइनाइट तक चलेगा। तो फाइनली हम लोग को Solution सेट क्या हो जाएगा, Solution सेट आपका आ जाएगा, यहाँ माइनस थ्री इंक्लूड नहीं है तो ओपन ब्रैकेट इंक्लूड होने से क्लोज ब्रैकेट रहता है, और इंक्लूड नहीं होने से ओपन ब्रैकेट रहता है। तो यहाँ से प्लस इन्फिनिटी तक पूरा ही रहेगा इसका नंबर, ठीक है। तो माइनस थ्री से माइनस थ्री से इन्फिनिटी तक इसका Solution सेट रहेगा, ठीक है। अच्छा चलो नेक्स्ट नंबर थ्री में बोल रहा है solve for x, x is real number. अच्छा इक्वेशन दे दिया, इनइक्वालिटी दे दिया फाइव एक्स प्लस सेवन, तो ये इधर लेके आ रहा है, इधर लेके जा रहा है, तो four x minus five x less than seven minus three, ये आ जाएगा माइनस एक्स लेस देन इधर आ गया फोर। तो फाइनली माइनस से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो एक्स हो जाएगा इधर ग्रेटर देन माइनस फोर आ जाएगा। तो यहाँ पर x belongs to real number बोल दिया था यहाँ पर भी, तो ये Solution सेट क्या आ जाएगा, माइनस फोर इंक्लूड नहीं है तो मतलब ओपन ब्रैकेट, और यहाँ से माइनस से बड़ा मतलब प्लस इन्फिनिटी तक, तो Solution सेट आ गया आपका माइनस फोर से इन्फिनिटी, ठीक है। अच्छा चलो नेक्स्ट करते हैं। यहाँ पर बोल रहा है one minus x less than zero, यहाँ पर भी एक्स बिलोंग्स टू आर, तो यहाँ पर क्या बोल रहा है, ये जो वैल्यू है ये जीरो से छोटा होना चाहिए, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, ये माने जीरो से छोटा मतलब माइनस होना चाहिए, जी माने हम लोगों का नंबर लाइन में अगर देखेंगे ये जीरो है, यहाँ से माइनस स्टार्ट हो रहा है, मतलब यहाँ से ही स्टार्ट हो रहा है जीरो के बाद से, मतलब यहाँ पर माइनस हाफ है समझ लीजिए, ठीक है, माने बीच में इससे, इससे पहले माइनस वन बाई फोर है इस टाइप का, यहाँ से वन टू थ्री ये पॉजिटिव है, ये माइनस टू माइनस थ्री इस टाइप का है, मतलब जीरो से छोटा होने से माइनस कुछ बोल रहा है, तो ये माइनस होने के लिए ये तो पॉजिटिव ऑलवेज हो रहेगा, ये तो कभी नेगेटिव नहीं होगा। तो यहाँ पर हम लोगों को नेगेटिव चाहिए, ठीक है। तो नेगेटिव होने से ये जो पोर्शन है इसको नेगेटिव होना चाहिए, तो इनइक्वालिटी इस टाइप का हो जाएगा, लेस देन जीरो, मतलब ये निगेटिव होना चाहिए, तो इसके लिए इसको जीरो से छोटा होना पड़ेगा, ठीक है। तो इसको सॉल्व करते हैं।
दो, मतलब x का वैल्यू दो से छोटा होना चाहिए, ठीक है। हाँ, x का वैल्यू दो से छोटा होना चाहिए। तो फाइनली हम लोगों का Solution सेट क्या आ जाएगा, दो से छोटा मतलब आपका दो इंक्लूड नहीं है तो आपका आ जाएगा इधर इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी से लेके दो, ये आपका Solution सेट आ जाएगा। देख लेते हैं ये नंबर, हाँ ठीक है। मतलब यहाँ पर एक बार थोड़ा सा समझिए, ये एक्चुअली आप लोग सेट में कर चुके हैं या सल माने जो हम आप लोग जब रेंज निकलते थे तो वहाँ पर ये चीज़ सीखे हैं आप लोग। ये जो इसका मीनिंग है क्या ना, इसका मीनिंग है ये जो वैल्यू है ये माइनस होना चाहिए, जीरो से छोटा मतलब माइनस होना चाहिए। तो अगर यहाँ पर दो हो जाएगा, दो होने से ये जीरो हो जाएगा, अनडिफाइंड हो जाएगा, तो दो इंक्लूड नहीं है, दो से छोटा होना चाहिए, ठीक है। तो दो से छोटा मतलब क्या, 1.99 होने से भी चलेगा, तो ये माइनस करने से माइनस आंसर आ जाएगा, ठीक है। या कम होने से और ज़्यादा है, माने दो अगर वन होगा तभी माइनस होगा, या माइनस थ्री रहेगा तो माइनस होगा, मतलब क्या हो गया, माने दो से छोटा होना चाहिए, दो से छोटा मतलब nine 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 nine, ये इससे इन्फिनाइट तक चलेगा तभी वो छोटा होगा। तो इसी का इसका मतलब हो गया माने x का वैल्यू जो है, x का वैल्यू माइनस इन्फिनिटी से दो तक रहेगा, ठीक है। अच्छा चलो नेक्स्ट करते हैं। यहाँ पर बोला सॉल्व और x का वैल्यू रियल नंबर बोल दिया, ठीक है। तो zero less than minus x by three less than one, तो ये एक संग ही हम सॉल्व करते हैं, अलग अलग भी सॉल्व कर सकते हैं, एक संग भी कर सकते हैं। तो थ्री से मल्टीप्लाई, मैंने इसको यहाँ पर हमको एक्स लाना है, माने पॉजिटिव एक्स लाना है, तो थ्री से मल्टीप्लाई कर देते हैं, three minus three less than one three, three three cut गया, तो ये इधर जीरो ही हो गया, इधर माइनस एक्स, ये थ्री आ गया। तो इसको अभी पॉजिटिव करना है, तो पॉजिटिव करने से माइनस वन से मल्टीप्लाई होगा, minus one into minus x three into minus one, तो फाइनली ये एक्स आ गया, इधर जीरो ही आ गया, सॉरी अभी इनइक्वालिटी चेंज हो जाएगा, तो जीरो एक्स जीरो और माइनस थ्री, तो इसका मतलब हो गया जीरो से छोटा है माइनस वन से बड़ा है, तो दोनों ही ओपन ब्रैकेट है, जीरो से आ, ये छोटा है तो जीरो से छोटा मतलब जीरो इधर चला जाएगा, जीरो से माइनस थ्री, ये आ जाएगा इस Solution सेट।
ठीक है, माने तीन से माइनस थ्री से बड़ा होना चाहिए और जीरो से छोटा होना चाहिए। देख लेते हैं एक मिनट, माइनस थ्री से जीरो, हाँ ठीक है। अच्छा चलो नेक्स्ट करते हैं। इसमें बोल रहा है minus three less than equal to minus three x plus two less than four. इसमें रेशनल नंबर बोल दिया, रियल नंबर बोल दिया, तो यहाँ पर हमको सिंगल एक्स चाहिए। तो पहले दो हटाते हैं, दो हटाने के लिए क्या करना पड़ेगा, बोथ साइड माने दोनों साइड में ही माइनस टू करेंगे, minus three x minus plus two minus two, इधर भी माइनस टू, इधर हो रहा है minus five less than equal to, ये कट गया, minus three x less than ये दो हो गया। अभी इससे डिवाइडेड करना माइनस थ्री से, तो माइनस थ्री से डिवाइडेड कर रहे हैं, इधर इनइक्वालिटी साइन चेंज हो जाएगा, minus three by minus three, दो बाई माइनस थ्री, तो फाइनली ये माइनस माइनस कट गया, फाइव बाई थ्री हो गया, less than greater than equal to, इधर भी माइनस माइनस कट गया, x greater than minus two by three. तो फाइनली क्या आ रहा है, एक्स का जो वैल्यू है, एक्स का वैल्यू क्या आ रहा है, इधर क्लोज ब्रैकेट होगा क्योंकि इधर पॉजिटिव है, फाइव बाई थ्री से माने फाइव बाई थ्री से छोटा होना चाहिए, तो फाइव बाई थ्री भी इंक्लूड है क्योंकि less than equal to, greater than equal to है, माने इक्वल टू होने से ओपन क्लोज ब्रैकेट होता है और ओनली ग्रेटर देन या लेस देन होने से ओपन ब्रैकेट होता है, तो माइनस टू बाई थ्री से कम होगा, तो ये आपका Solution आ जाएगा। देख लेते हैं एक बार, ये सिक्स वाला, सिक्स वाला एक मिनट, सिक्स का ठीक है। अच्छा चलो नेक्स्ट करते हैं। अच्छा नंबर सेवन में बोल रहा है show the graph of solution on number line. अच्छा तो ये पहले तो एक बार सॉल्व करना पड़ेगा, two x minus three greater than x minus five, तो एक्स को इधर ले आते हैं, इसको इधर लेकर आते हैं, तो x minus x, two x minus x हो गया greater than minus five plus three, तो ये एक्स हो गया ग्रेटर देन, इधर हो गया माइनस टू, मतलब माइनस टू से बड़ा है। तो नंबर लाइन इधर ड्रॉ कर लेते हैं। माने इसका Solution है क्या, माने एक्चुअली इसका Solution अगर लिखेंगे तो आ जाएगा ये माइनस टू से बड़ा, तो माइनस टू इधर है और इससे बड़ा मतलब इधर इनफाइनाइट तक पूरा, ठीक है। तो नंबर लाइन में ड्रॉ कर देते हैं, ज़ीरो है, इधर वन है, इधर माइनस टू है, इधर माइनस थ्री है, इधर वन टू थ्री, ये प्लस इनफाइनाइट और इधर माइनस इनफाइनाइट। यहाँ पर ये इंक्लूड नहीं है, ये ओपन ब्रैकेट इसीलिए हुआ है, इंक्लूड नहीं है। तो इंक्लूड नहीं होने से होल होता है, होल होने के बाद ये इधर पूरा ड्रॉ करना पड़ेगा, माने इधर अनलिमिटेड तक है और ये होल होगा, not solid, just only blank hole, ठीक है। अंदर में फाका रहेगा, इस टाइप का होने से हो जाएगा, ठीक है। दो से ये इंक्लूड नहीं है, ठीक है। अच्छा चलो नेक्स्ट करते हैं। अच्छा यहाँ पर दो नंबर का क्वेश्चन का आ, दिया हुआ है, दो नंबर है इसमें, तो यहाँ पर भी बोला है रियल नंबर है, ये इनइक्वलिटी दे दिया एक्स माइनस वन। अच्छा यहाँ पर थोड़ा सा क्रिटिकल पॉइंट का वैल्यू जानना पड़ेगा, मतलब क्रिटिकल पॉइंट क्या होता है, कहाँ कहाँ पर ये इनइक्वालिटी आपका सॉल्व हो रहा है, माने सॉल्व मतलब कहाँ कहाँ ये एग्जिस्ट कर रहा है वो देखना पड़ता है। तो यहाँ पर ये जो वैल्यू है ये और ये दोनों वैल्यू है, तो दोनों को ही हम लोग क्रिटिकल पॉइंट में बैठा के देखेंगे। तो यहाँ पर अगर समझ लीजिए ये x प्लस थ्री को अगर x plus three equal to zero अगर होता है, x equal to minus three होता है, एक तो हो गया, और x minus one equal to अगर जीरो होता है तो x इक्वल टू वन होता है। तो ये दोनों क्रिटिकल पॉइंट है। तो जीरो यहाँ पर बैठाया, फिर ये माइनस थ्री यहाँ पर बैठाया और वन इधर बैठाया। तो यहाँ पर जो वैल्यू है ये तीन पार्ट में, माने क्रिटिकल पॉइंट मतलब यहाँ पर ये सब माइनस एरिया है, ये इन दोनों का बीच में एरिया है, और ये जीरो और वन के बीच में है, और इधर इधर आपका जीरो से इनफाइनाइट तक है। तो हम लोगों को ये देखना है कहाँ पर ये पॉजिटिव रहेगा। माने अगर समझ लीजिए यहाँ पर अगर माइनस फाइव बैठाएंगे तो ये पॉजिटिव हो रहा है क्या देखना पड़ेगा, या नेगेटिव हो रहा है। तो माइनस फाइव बैठा के देखते हैं, पहले माइनस फाइव बैठाते हैं, माइनस फाइव बैठाया तो क्या हो रहा है, माइनस फाइव प्लस थ्री, मतलब इधर नेगेटिव आ रहा है और इधर माइनस फाइव, तो ये दोनों मिला के पॉजिटिव हो रहा है। कैसे हो रहा है एक बार अगर चेक करना है तो देखिए, एक्स प्लस थ्री इधर बाई एक्स माइनस वन, तो इसको अगर माइनस फाइव बैठाएंगे तो माइनस फाइव प्लस थ्री इधर माइनस फाइव माइनस वन, मतलब minus two by minus six, तो पॉजिटिव आ रहा है। दो बाई तीन मतलब वन बाई थ्री पॉजिटिव आ रहा है। तो पॉजिटिव आने से यहाँ पर इसका वैल्यू पॉजिटिव है, ठीक है। यहाँ पर क्या होगा, माइनस थ्री के बीच में, माइनस थ्री और जीरो के बीच में माइनस टू बैठाते हैं, तो माइनस टू बैठाने से इधर प्लस आएगा और माइनस टू बैठाने इधर माइनस आएगा, तो ऊपर में प्लस हो गया नीचे माइनस, तो प्लस माइनस में लेके माइनस आएगा। अगर इस यहाँ पर कहीं होगा तो हाफ समझ लीजिए, अगर हाफ बैठाते हैं तो क्या होगा, हाफ बैठाने एक्स इक्वल टू हाफ बैठाया या पॉइंट फाइव बैठाया, तो हाफ करने से प्रॉब्लम होगा, माइन पॉइंट फाइव बैठाया जीरो पॉइंट फाइव, तो जीरो पॉइंट फाइव होने से क्या होगा, ये वाला पॉजिटिव होगा और जीरो पॉइंट फाइव माइनस माइनस करके वन करने से ये नेगेटिव होगा, ठीक है। तो पॉजिटिव नेगेटिव मिला के ये नेगेटिव आ गया, ठीक है। एक बार देख लीजिए, नहीं तो ये है तो आपको पॉइंट फाइव बैठाया प्लस थ्री और इधर पॉइंट फाइव माइनस वन, मतलब ऊपर में थ्री पॉइंट फाइव हो गया और नीचे में माइनस जीरो फाइव हो गया, तो माइनस आ रहा है, ठीक है। फिर यहाँ पर अगर दो वन से ज़्यादा बैठाएँगे तो क्या आएगा, समझ लीजिए यहाँ पर अगर फाइव बैठाते हैं तो फाइव करने से ये फाइव आएगा, ये भी पॉजिटिव आएगा, मतलब यहाँ पर पॉजिटिव है। तो हम लोगों को पॉजिटिव चाहिए, माने इसका वैल्यू जो है ये पॉजिटिव बोल रहा है, माने ये ग्रेटर देन जीरो से जीरो से बड़ा मतलब पॉजिटिव है। तो पॉजिटिव कहाँ पर आ रहा है, इस रेंज पे और इस रेंज पे। लेकिन यहाँ अगर माइनस थ्री बैठाएँगे तो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो जीरो तो जीरो से जीरो इक्वल नहीं है, जीरो से बड़ा होना चाहिए, तो ये पॉइंट इंक्लूड नहीं है। और यहाँ पर माइनस अगर वन बैठाएँगे, वन माइनस से नीचे इनफाइनाइट माने अनडिफाइन हो रहा है, तो ये भी इंक्लूड नहीं है। तो फाइनली हम लोग बोल सकते हैं माने इधर माइनस इन्फिनिटी से इधर प्लस इन्फिनिटी तक है, तो हम लोग बोल सकते हैं ये ये पॉइंट और ये पॉइंट माने ये रेंज और ये रेंज हम लोग ले सकते हैं। तो माइनस इंक्लूड नहीं है तो माइनस इन्फिनिटी से, और इधर आपका ये इंक्लूड नहीं है तो माइनस थ्री ओपन ब्रैकेट हो गया, दोनों ओपन ब्रैकेट यूनियन, इधर आपका ये पॉइंट नहीं है तो वन प्लस इन्फिनिटी, ये आपका इसका Solution सेट हो जाएगा, ठीक है। मतलब ये पॉइंट और ये माने इधर पूरा लेंगे, ये और ये नहीं लेंगे, इंक्लूड माने ये भी ये पॉइंट नहीं होगा, ये पॉइंट भी नहीं होगा, ठीक है। देख लेते हैं एक मिनट, माइनस इन्फिनिटी से माइनस थ्री और यूनियन वन, हाँ ठीक है। अच्छा चलो नेक्स्ट करते हैं। अच्छा solve the following equation for real, तो रियल नंबर के लिए ही बोल रहा है, ठीक है। तो पहले तो इसको Solution करते हैं, माने सॉल्व करते हैं। Four plus greater than equal to three plus four x, Two x minus three x three by four minus four x minus by three less greater than equal to mine three minus, तो ये एलसीएम हो गया आपका बारह, इधर हो रहा है सिक्स माइनस नाइन माइनस सोलह x greater than equal to ये माइनस सिक्स, तो फाइनली ये ये मिला के माइनस टेन आ रहा है, इधर नाइन, और ये मल्टीप्लाई इधर हो गया माइनस सेवेंटी टू, तो फाइनली टेन एक्स और ये इधर जा रहा है तो greater than equal to minus seventy two plus nine equal to minus ten x greater than equal to ये वाला नाइन इससे माइनस होने से नाइन्टी इधर टू चले गया सेवन था माने सिक्सटी थ्री। अच्छा यह माइनस अभी दोनों पे माइनस है तो इसको अगर माइनस से माने डिवाइडेड करेंगे तो ये इनइक्वालिटी साइन चेंज हो जाएगा, मतलब एक्स इक्वल टू हो जाएगा less than equal to minus sixty three by minus ten, तो ये आ जाएगा finally x less than equal to sixty three by ten. ठीक है, तो यहाँ पर हम लोगों को क्या पूछा था, solution solve the following inequality for real number. हाँ, तो Solution सेट क्या हो जाएगा, ये इंक्लूड है प्लस इससे छोटा है, मतलब इनफाइनाइट तक छोटा है, माइनस इनफाइनाइट, ठीक है, और ये इंक्लूड है मतलब ये क्लोज ब्रैकेट है, ठीक है, तो एक्स का Solution सेट ये आ जाएगा। ठीक है, एक मिनट देख लेते हैं, माइनस इनफाइनाइट, हाँ ठीक है, ठीक है। अच्छा चलो नेक्स्ट करते हैं। अच्छा नेक्स्ट नंबर थ्री में बोल रहा है वही रियल नंबर बोल दिया, तो ये इसको भी सॉल्व करते हैं। Minus three less than x minus four by three minus two, two x minus plus three by four minus x, x एक तरफ लेके जाते हैं और बाकी कांस्टेंट दूसरा तरफ लेके जाते हैं। जस्ट Solution की तरह ही करना है और कुछ नहीं है। ये बारह हो गया, ये आ रहा है कितना, six x plus nine minus इधर है four x plus sixteen less than one, तो फाइनली ये दोनों मिला के टू एक्स और ये आपका आ रहा है ट्वेंटी फाइव लेस देन ये बारह, तो टू एक्स ये उधर चला गया, बारह minus twenty five equal to minus thirteen, तो x equal to x less than minus thirteen by two. तो इसका Solution सेट क्या हो जाएगा, बोल रहा है इससे छोटा, ठीक है, तो माइनस थर्टीन ये इंक्लूड नहीं है, ओपन ओनली लेस देन है तो ये इंक्लूड नहीं है, ओपन ब्रैकेट और इधर इनफाइनाइट तक माइनस, माने ये छोटा जितना हो सके, तो ये एक्स का है Solution सेट हो गया। ठीक है, देख लेते हैं, माइनस इन्फिनिटी से पंद्रह, वन पॉइंट फाइव, ये कितना नंबर था, ये नंबर थ्री का, नंबर थ्री कहाँ है, हाँ ठीक है, माइनस इन्फिनिटी से माइनस थर्टीन बाई टू, ठीक है। तो यहाँ पर ही ख़त्म हुआ इसका, नेक्स्ट जितना जल्दी हो सके करेंगे, ठीक है, ओके थैंक यू।